नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, आज हम बी ए द्वितीय वर्ष हिंदी साहित्य प्रथम प्रश्न पत्र में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का लेखक परिचय देंगे। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का निबंध अशोक के फूल हमारे पाठ्यक्रम में संकलित है। आप इस निबंध का अध्ययन करें। आज हम आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के साहित्यिक योगदान, उनके व्यक्तित्व एवं कृतित्व को स्पष्ट करेंगे। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी हिंदी के मूर्धन्य आलोचक हैं, साथ ही वे निबंधकार और उपन्यासकार भी हैं। हिंदी साहित्य में उनका महत्वपूर्ण योगदान है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की एक रचना बाण भट्ट की आत्मकथा हिंदी साहित्य में चर्चित रही है। यह उन्होंने 1946 ईस्वी में लिखा था। यह उपन्यास हिंदी के उत्कृष्ट उपन्यासों में माना जाता है। इस आधार पर आचार्य द्विवेदी को हिंदी का बाण भट्ट भी कहते हैं। आचार्य द्विवेदी आधुनिक हिंदी साहित्य की चेतना के प्रतीक माने जाते हैं। इतिहास, शोध, निबंध, आलोचना, पत्र लेखन, संस्मरण, शास्त्रीय अनुशीलन, उपन्यास लेखन आदि क्षेत्रों में उनकी विरल मौलिकता और उत्कृष्टता ने उन्हें चोटी का रचनाकार बनाया है। उनके बहुआयामी व्यक्तित्व ने अपनी पूरी सृजनात्मक ताकत से हिंदी साहित्य को अपने आप में एक शक्तिशाली वस्तु और हिंदी को भारतीय चिंतन परंपरा का प्रतिनिधित्व करने वाली सशक्त भाषा के रूप में प्रतिष्ठित किया है। उन्होंने न केवल मानवतावादी भूमि को साहित्य की मूल्यांकन का आधार बनाया, बल्कि तत्कालीन लेखन को प्राचीन सांस्कृतिक धारा से जोड़ने का महत्वपूर्ण कार्य भी किया है। इतिहास और आलोचना जैसी सृजनशील विधाओं में नई संभावनाओं का द्वार खोला। आचार्य शुक्ल की निबंध परंपरा को विकसित करते हुए उसे एक नया स्वरूप, एक नया तेवर दिया है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की तुलना आचार्य शुक्ल से की जाती है, क्योंकि हिंदी साहित्य इतिहास में जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का स्थान है वो बहुत उत्कृष्ट साहित्य इतिहासकार माने जाते हैं। लेकिन आचार्य शुक्ल के इतिहास को चुनौती एकमात्र आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने दी है, और वो भी तार्किकता के साथ, चाहे वो भक्ति काल के संबंध में हो, आचार्य शुक्ल भक्ति को मुगलों की देन बताते तो आचार्य द्विवेदी कहते हैं कि मुसलमान नहीं आते तो भी भक्ति का बारह आना वैसा ही होता जैसा आज है। तो इस तरह से उन्होंने कई बातों को लेकर आचार्य शुक्ल को हिंदी साहित्य इतिहास में चुनौती दी है। युग प्रवर्तक समालोचक द्विवेदी जी का जन्म 19 अगस्त 1907 ईस्वी को बलिया ज़िले के आर्त दुबे का छपरा नामक गाँव में हुआ था। उनका निधन 19 मई उन्नीस सौ उनासी को दिल्ली में हुआ। संस्कृत भाषा का संस्कार द्विवेदी जी को पारिवारिक परंपरा से मिला था। काशी हिंदू विश्वविद्यालय से शिक्षा ग्रहण कर वे जब वे शांति निकेतन में प्राध्यापक बनकर गए तो वहाँ रविंद्रनाथ टैगोर के सानिध्य में रहकर उनमें मानवतावाद के प्रति दृढ़ आस्था पैदा हुई, जो उनके साहित्यिक मूल्यों की आधारशिला बनी। जीवन के कार्यक्षेत्र में संघर्ष से जूझते रहने के बावजूद उनकी सृजनात्मक शक्ति ने हिंदी को विपुल रचना संसार सौंपा। उनकी प्रमुख प्रकाशित कृतियाँ इस प्रकार हैं। उनकी चार औपन्यासिक रचना हिंदी साहित्य की उत्कृष्ट रचनाएँ हैं। उनमें 1946 में लिखा गया बाण भट्ट की आत्मकथा और भी उत्कृष्ट है। उनके उपन्यास हैं बाण भट्ट की आत्मकथा, चारु चंद्रलेख, पुनर्नवा, अनामदास का पोथा। वे हिंदी के उत्कृष्ट निबंधकार भी हैं और ललित निबंधों के क्षेत्र में आचार्य द्विवेदी को प्रमुखता से देखा जाता है। उनके निबंध है साहित्य सहचर, कुट्टज, कल्पलता, विचार और वितर्क, आलोक पर्व, अशोक के फूल, विचार प्रवाह। अशोक के फूल बी ए द्वितीय वर्ष के हिंदी साहित्य प्रथम प्रश्न पत्र में संकलित है। अशोक के फूल का आपको अध्ययन करना है। तो इस तरह से उनकी निबंध के क्षेत्र पर में महत्वपूर्ण रचनाएँ हैं। आलोचना के दृष्टिकोण से देखें तो सूर साहित्य, कबीर, कालिदास की लालित्य योजना, मध्यकालीन बोध का स्वरूप, साहित्य का मर्म, प्राचीन भारत में कलात्मक विनोद, मेघदूत एक पुरानी कहानी, इतिहास ग्रंथ, हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य हिंदी साहित्य का आदिकाल, एक उनकी रचना और हिंदी साहित्य उद्भव विकास, नाथ संप्रदाय और संपादित में पृथ्वीराज रासो, संदेश रासक, नाथ सिद्धों की बानियाँ आदि रचनाएँ हैं। इन रचनाओं में आलोचना के दृष्टिकोण से देखें तो कबीर नामक उनकी रचना एक उत्कृष्ट रचना मानी जाती है। हिंदी साहित्य में कबीर को स्थापित करने का काम आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने किया है।
द्विवेदी जी ने साहित्य में सबसे पहले इतिहास लेखक के रूप में अपनी पहचान बनाई। उनकी रचना हिंदी साहित्य की भूमिका, इतिहास की जीवंत परंपरा और चेतना के मूल स्रोत का संधान करने वाली कृति बन गई। यह 1940 में प्रकाशित हुई थी। इतिहास लेखन में उन्होंने अपनी दृष्टि को स्पष्ट करते हुए कहा कि शवदेह यानी इतिहास की अच्छी जानकारी अपेक्षित है, लेकिन यही जानकारी साध्य नहीं है। साध्य है भविष्य का निर्माण। भारतीयता और मानववाद पर आधारित उनकी दृष्टि सदा भविष्योन्मुखी रही। ध्यान देना, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी को मानवतावादी माना जाता है। वे साहित्य को मानवतावादी दृष्टिकोण से देखते हैं। नलिन विलोचन शर्मा के नज़रिए से कहें तो कदाचित समस्त भारतीय भाषाओं में सबसे पहले आचार्य द्विवेदी ही शुक्ल जी के साथ, शुक्ल जी के द्वारा प्रवर्तित विधेयवादी साहित्य इतिहास से भिन्न साहित्यिक साहित्य इतिहास लिखने के श्रेय के अधिकारी हैं। आचार्य शुक्ल का दृष्टिकोण विधेयवादी है तो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ऐतिहासिक परंपरावादी कहलाते हैं। आलोचना के क्षेत्र में द्विवेदी जी ने आचार्य शुक्ल और श्याम सुंदर दास की लीकों पर चल रही हिंदी आलोचना को नई दिशा दी। आलोचना में वे उस संतुलित दृष्टि के हिमायती बनकर उभरे जो सत्यान्वेषी हो, मूल्यान्वेषी हो। इस क्षेत्र में उन्होंने खंड सत्य को पूरी तरह अस्वीकारा है। उनकी दृष्टि में खंड सत्य और खंड सिद्धांतों से जीवन और साहित्य किसी का भी भला नहीं हो सकता। समग्र जीवन दृष्टि ही साहित्य और जीवन को परखने और समझने का आधार देती है। इस समग्र दृष्टि के लिए द्विवेदी जी आधुनिक समालोचना पद्धति को पुराने अनुभवों से समृद्ध करने पर जो दे, ज़ोर देते हैं। साहित्य में परंपरा और पुराने अनुभवों के आग्रह के बावजूद द्विवेदी जी को परंपरा वहीं तक स्वीकार्य है जहाँ तक वह रूढ़ी नहीं बनती। दरअसल उनकी सृजनात्मक व्यक्तित्व ने परंपरा और आधुनिकता के बीच सही समीकरण को तलाशा है। उन्होंने साफ़ शब्द में कहा भी है, मरे हुए बच्चे को गोद में दबाए रखने वाली बंदरिया मनुष्य का आदर्श नहीं बन सकती, परंतु मैं ऐसा भी नहीं सोच सकता कि हम नई अनुसंधित्सा के नए नशे में चूर होकर अपना सरबस खो दें। कहने का तात्पर्य यह है कि वे परंपरा के साथ आधुनिकता का तालमेल चाहते हैं।
द्विवेदी जी की निबंधों में निबंध कला का उत्कर्ष देखा जा सकता है। शैलीगत लालित्य, संस्कृति प्रेमी, उदार मना व्यक्तित्व की भंगिमा, सरसता, गहन आनुभूतिक संवेदना उनके निबंधों का वैशिष्ट्य है। ध्यान दें, वे ललित निबंधकार हैं, इसलिए खांटी संस्कृति उनकी निबंधों में झलकती है। इस दृष्टिकोण से आपके पाठ्यक्रम में संकलित अशोक के फूल निबंध एक उत्कृष्ट निबंध है। उनके निबंध इस बात के भी प्रमाण है कि द्विवेदी जी पंडित है, पर ठूंठ पंडित नहीं, सरस और गतिशील पंडित हैं। इसलिए उन्होंने जीवन के गतिशील तत्वों को पहचाना है और अपनी दृष्टि से भारत की सांस्कृतिक यात्रा की है। द्विवेदी जी ने इतिहास, आलोचना और निबंध के क्षेत्र में अपनी मौलिकता का परिचय ही नहीं दिया, बल्कि बाण भट्ट की आत्मकथा जैसी औपन्यासिक कृति के ज़रिए संस्कृत वांग्मय से हिंदी कथा साहित्य को समृद्ध किया है। विद्या चाहे जो भी रही हो, द्विवेदी जी के समग्र साहित्य में संवेदनशीलता प्राण तत्व बनकर छाई रही, जिसने द्विवेदी जी की इस धारणा को पुष्ट किया कि साहित्य मन के स्तर पर व्यक्त होने वाली व्याकुलता की अभिव्यक्ति है, वे वस्तुतः मानवीय जिजीविषा के गायक बनकर उभरे। अब हम अभिव्यक्ति की दृष्टि से देखें तो भाषा पर द्विवेदी जी का उतना ही ज़बरदस्त अधिकार था जितना कबीर का। अपनी गहरी संस्कृत निष्ठा के बावजूद उन्होंने देसी विदेशी शब्दों का भरपूर प्रयोग किया है। शब्दों के अटपटे प्रयोगों पर आपत्तियाँ दर्ज करती टिप्पणियों का करारा जवाब दिया है। मैं उन लोगों को साहित्य का शत्रु मानता हूँ जो इस या उस भाषा के दो चार शब्दों को साहित्य में प्रयुक्त देखकर भड़के हुए बेल की तरह टूट पड़ते हैं। शक्तिशाली साहित्यकार शब्दों की नाड़ी को पहचानता है। सचमुच उन्होंने शब्दों की नाड़ी को पहचान कर शब्दों से मनचाहा अर्थ संप्रेषित करवाया है। द्विवेदी जी के समूचे साहित्य संसार को देखकर कहा जा सकता है कि उनकी दृष्टि कहीं बाण भट्ट से प्रभावित है तो कहीं कबीर के फक्कड़पन से, कहीं कालिदास के लालित्य से और कहीं गुरुदेव की सोच से। दरअसल उन्होंने हर उस दृष्टि को ग्राह्य माना जो मानवीय मूल्यों को नया आयाम दे सके, क्योंकि उनका दृष्टिकोण मानवतावादी था। इसलिए भाषा के दृष्टिकोण से बात करें तो द्विवेदी जी ने संस्कृत के साथ साथ नए आधुनिक शब्दों का या अन्य प्रचलित शब्दों का भी बहुतायत प्रयोग किया है। वे कबीर को वाणी का डिक्टेटर तक कहते हैं। उसी तरह उनका स्वयं का भी भाषा पर पूर्ण अधिकार था।
आचार्य द्विवेदी जी का समग्र साहित्य हिंदी की ऐतिहासिक संपदा है, जिसमें सर्जना की नई शक्ति है, जहाँ पांडित्य का लदाव नहीं, बल्कि चिंतन की गंभीरता का विनम्र स्वर है। परंपरा के प्रति पूर्वाग्रह नहीं, बल्कि सामयिक परिवेश के संदर्भ में उसकी जाँच पड़ताल करने का आग्रह है। तो इस तरह से आप आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के व्यक्तित्व कृतित्व को स्पष्ट करें, उनके साहित्यिक अवदान को स्पष्ट करें। पाठ्यक्रम में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का अशोक के फूल निबंध संकलित है, उसका भी अध्ययन करें। धन्यवाद।